So hello what's up guys, कैसे हो आप सब लोग। और मैं आज फिर आ चुका हूँ आप सबके बीच में एक और इंटरेस्टिंग video के साथ। और मैं आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल रेयर टॉक पर। और जो मैंने पहली video डाली थी इंडियाज़ फर्स्ट वुमेन, ये उसी video का सेकंड पार्ट है। तो चलिए दोस्तों, without any wasting time video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैंने पिछली video में आपकी मुलाकात करवाई थी India's first electric engineer A Lalita ji से और India's first playback singer Rajkumari Dubey ji से। और इस video में मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूँ इंडियाज़ फर्स्ट फीमेल डॉक्टर, जी हाँ, जिनका नाम था आनंदीबाई जोशी। आनंदी जी का जन्म पुणे में इकतीस मार्च अठारह सौ पैंसठ को हुआ था और उनका विवाह सिर्फ नौ वर्ष की आयु में ही एक बीस साल के पुरुष के साथ कर दिया गया था, जिनका नाम था Gopalrao. और वे सिर्फ चौदह वर्ष की आयु में ही मां बन गई थी, लेकिन दुर्भाग्यवश सिर्फ दस दिनों के अंदर ही उनके बच्चे की मृत्यु हो गई, जिसके कारण उन्हें बहुत बड़ा झटका लगा। और बाद में उन्होंने दृढ़ संकल्प किया कि वे एक डॉक्टर बनेंगी और इस तरह की अकाल मृत्यु को रोकने की पूरी कोशिश करेंगी। और इस संकल्प को पूरा करने के लिए आनंदी जी के पति ने उनका पूरा समर्थन किया। और आनंदी जी कलकत्ता से समुद्री मार्ग द्वारा न्यूयॉर्क गई और पेंसिल्वेनिया के मेडिकल कॉलेज में दाखिला लिया और सिर्फ 19 वर्ष की आयु में ही उन्होंने अपनी मेडिकल प्रैक्टिस शुरू कर ली थी। वहाँ के बदलते मौसम और अलग आहार के कारण उनका स्वास्थ्य बिगड़ता रहा और उन्हें ट्यूबरकुलोसिस यानी तपेदिक की बीमारी हो गई और अठारह सौ छियासी में वे ग्रेजुएट होकर एक डॉक्टर बन गई। जब वे भारत वापस लौटी तो सिर्फ 22 वर्ष की उम्र में 26 फरवरी अठारह सौ सतासी को उनकी ट्यूबरकुलोसिस के कारण डेथ हो गई। आनंदी जी ने अपने संकल्प को पूरा करने का संपूर्ण प्रयास किया, हालांकि वे सफल नहीं हो पाई, लेकिन उन्होंने यह मुकाम हासिल कर लिया कि आज हम उन्हें याद कर रहे हैं। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और मैं आपको मिलवाता हूं इंडियाज़ फर्स्ट फीमेल एक्ट्रेस, जिनका नाम था Durgabai kamat और उनका जन्म अठारह सौ उनासी को हुआ था। वे एक Marathi एक्ट्रेस थी। सन 1900 के दशक में मोहिनी भस्मासुर उनकी पहली मूवी थी, जो भारतीय सिनेमा के पिता कहे जाने वाले दादा साहेब फाल्के द्वारा बनाई गई थी।
दादा साहेब फाल्के की फिल्म राजा हरिश्चंद्र में पहली बार महिला के रोल के लिए पुरुष अभिनेता का प्रयोग करना पड़ा था। मोहिनी मूवी में Durgabai जी ने देवी पार्वती का रोल किया था। यह मूवी सन 1913 में बनी थी और दुर्गा जी की बेटी कमलाबाई Gokhle ने भी इसी मूवी में मोहिनी की भूमिका निभाई थी। मोहिनी जी एक अनुभवी अभिनेत्री थी और उन्होंने काफ़ी सारी फिल्मों में काम किया और 116 वर्ष की आयु में 17 मई उन्नीस सौ सतानवे को महाराष्ट्र में ही उनकी डेथ हो गई। अनुभवी Marathi अभिनेता चंद्रकांत Gokhle Durgabai जी के पोते हैं और विक्रम और मोहन Gokhle उनके परपोते हैं।